नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के किसानों के खाते में पीएम मोदी आज भेजेंगे दो हज़ार रुपये। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को मिलने वाली वित्तीय लाभ की राशि सोमवार को दोपहर साढ़े बारह बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऑनलाइन कार्यक्रम में जारी करेंगे। इसके तहत राज्य के लाखों किसानों के खाते में दो हज़ार रुपये प्राप्त की किस्त भेजी जाएगी। बता दें, pm Kisan Samman Nidhi Yojana के तहत किसान परिवार को एक वर्ष में छः हज़ार रुपये देने का प्रावधान है। इस योजना की तीसरी किस्त किसानों के खाते में भेजी जा रही है। केंद्र सरकार के द्वारा दी गई जानकारी में बताया गया है कि आयोजित कार्यक्रम में देश भर के किसानों के खाते में करीब उन्नीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए एक साथ ट्रांसफ़र किए जाएंगे। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand में मानसून एक बार फिर सक्रिय हो गया है। बता दें, 10 से 12 अगस्त तक Jharkhand के 14 जिले में भारी बारिश की संभावना है। इसको लेकर मौसम केंद्र की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार रांची, गुमला, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, हजारीबाग, धनबाद, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, Deoghar, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज में भी भारी बारिश के आसार हैं। वहीं 10 और 11 अगस्त को सरायकेला, खरसावां, खूंटी, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो समेत कुछ अन्य स्थान पर अति भारी बारिश हो सकती है। नई स्थानीय नीति से आदिवासी व मूलवासी को नहीं मिलेगा लाभ, रघुवर दास। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने हेमंत सरकार की नई अस्थायी नीति को असंवैधानिक करार दिया है। उन्होंने कहा कि इस स्थानीय नीति से राज्य के आदिवासी और मूलवासी को कोई फायदा नहीं होगा, वहीं इससे बाहरी को नियुक्त करने का प्रयास होगा। पिछले दिनों Jharkhand कैबिनेट में राज्य स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में स्थानीय भाषा को अनिवार्य करने पर उन्होंने कहा कि इसमें हिंदी को छोड़ अन्य भाषा को शामिल किया गया है, जो उचित नहीं है। यह हेमंत सरकार की सोची समझी साजिश है ताकि नई स्थानीय नीति के तहत युवा नीति कानूनी उलझन में फंसे रहे और नियुक्ति ना हो सके। धनबाद में इंटर फेल छात्रों पर हुए लाठीचार्ज मामला में भाजपा ने एसडीएम को ठहराया दोषी। भाजपा ने शुक्रवार को धनबाद समाहरणालय में इंटर की फेल छात्राओं पर लाठीचार्ज के लिए प्रशासन खासकर एसडीएम को दोषी ठहराया है। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई की बजाय उन्हें बचाने में लगी है। बता दें, रविवार को भाजपा की जांच टीम ने मामले में कई पक्षों से बातचीत की, घायलों तथा फेल छात्रों से घटना की जानकारी ली। जांच टीम में पूर्व विधानसभा अध्यक्ष सह रांची के विधायक सीपी सिंह, चंदन कियारी के विधायक अमर बाउरी, भाजपा के प्रदेश महामंत्री प्रदीप वर्मा, आदित्य साहू शामिल थे।
Jharkhand के प्रतियोगी परीक्षा में भोजपुरी, मगही, अंगिका व मैथिली भाषा हो शामिल। Jharkhand की राज्य स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में स्थानीय भाषा के अलावा अब भोजपुरी, मगही, अंगिका और मैथिली भाषा को भी शामिल करने की मांग उठने लगी है। इस संबंध में भारतीय जनतंत्र मोर्चा के प्रतिनिधियों ने Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से भेंट कर मांग पत्र सौंपा है। इस पर शिक्षा मंत्री श्री महतो ने इस मसले पर ध्यान देने का आश्वासन दिया। बता दें कि Jharkhand कैबिनेट में राज्य स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में तीस अंक की परीक्षा स्थानीय भाषा में देना अनिवार्य किया गया है। इसके तहत संताली, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुख, कुरमाली, खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया आदि शामिल हैं। Jharkhand आंदोलन में निर्मल दा ने निभाई थी अहम भूमिका, सीएम हेमंत। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शहीद निर्मल महतो की चौंतीसवीं पुण्यतिथि पर उनकी तस्वीर पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी। उन्होंने कहा कि Jharkhand अलग राज्य के आंदोलन में उन्होंने अग्रणी भूमिका निभाई थी। उनकी नेतृत्व क्षमता अद्भुत थी। वे युवाओं के मार्गदर्शक थे। वे हमेशा झारखंडवासियों के दिल में बसे रहेंगे। Jharkhand आंदोलनकारी शहीद निर्मल महतो की चौंतीसवीं पुण्यतिथि है। कोरोना काल में पूरे राज्य में इनका शहादत दिवस मनाया जा रहा है। आकलन परीक्षा पास नहीं करने पर भी सेवा में बने रहेंगे पारा शिक्षक। राज्य के पारा शिक्षक अब सीमित आकलन परीक्षा देकर वेतनमान पा सकते हैं। बता दें, परीक्षा पास नहीं करने पर भी शिक्षकों की सेवा बनी रहेगी। राज्य में बिहार की तर्ज पर पारा शिक्षकों को अस्थायी करने पर सहमति बनी है। इसके लिए सीमित आकलन परीक्षा ली जाएगी। बता दें, परीक्षा सौ अंकों की हो सकती है। इसमें पारा शिक्षकों को तीन अवसर भी दिए जाएंगे। डेल्टा प्लस वेरिएंट ने बढ़ाई Jharkhand की चिंता। दक्षिण राज्यों खासकर केरल में कोरोना वायरस के डेल्टा प्लस वेरिएंट के बढ़ते मामलों ने Jharkhand की चिंता बढ़ा दी है। बता दें, यही वजह है कि राज्य में कोरोना को लेकर विशेष सतर्कता बरती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग ने संभावित तीसरी लहर को देखते हुए दूसरे राज्यों विशेषकर केरल, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश से आने वाले यात्रियों की विशेष निगरानी करने को कहा है। विभाग ने प्रमुख ट्रेन रूटों पर पड़ने वाले नौ जिलों के उपायुक्तों को इस संबंध में पत्र लिखकर दूसरे राज्यों से आने वाले ट्रेनों की सूची मंगाई है। टीपीसी का एरिया कमांडर अनिल उरांव ने किया सरेंडर। प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन टीपीसी के एरिया कमांडर अनिल उरांव उर्फ बादल ने Jharkhand सरकार की आत्मसमर्पण पुनर्वास नीति नई दिशा से प्रेरित होकर रविवार को सरेंडर किया है। बता दें, डीआईजी राजकुमार लाकड़ा ने गुलदस्ता देकर उनका स्वागत किया। सरेंडर नक्सली बादल के खिलाफ लातेहार और लोहरदगा के विभिन्न थाना क्षेत्र में एक दर्जन मामले दर्ज हैं।
Jharkhand में उन्नीस नए केस मिले हैं, जो Deoghar से चार, रामगढ़ से तीन, पूर्वी सिंहभूम से दो, रांची से दो, सिमडेगा से दो, धनबाद से एक, दुमका से एक, खूंटी से एक, लातेहार से एक, लोहरदगा से एक, साहिबगंज से एक मिले हैं। Jharkhand में उनतीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ ग्यारह है। राज्यपाल ने त्रिपुरा के सीएम से दुर्घटना व उनके कुशल क्षेम की ली जानकारी। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने त्रिपुरा के मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देब से फोन पर बातचीत कर गुरुवार को हुई दुर्घटना व उनके कुशल क्षेम की जानकारी ली। बता दें कि त्रिपुरा के मुख्यमंत्री उस समय बाल बाल बच गए जब एक तेज रफ्तार वाली कार से उनको कुचलने की कोशिश की गई। उन्होंने दूसरी तरफ कूदकर अपनी जान बचाई है। वे अपने सरकारी आवास के निकट टहलने के लिए निकले थे। रांची टाटा मार्ग का नाम निर्मल महतो पथ करने की मांग। Jharkhand आंदोलन में अहम भूमिका निभाने वाले जननायक निर्मल महतो की पुण्यतिथि रविवार को मनाई गई। शहीद स्थल पर अलग अलग संगठनों के लोगों ने पहुंचकर पुष्पांजलि अर्पित की। शहीद स्थल को फूलों से सजाया गया था। बता दें, रांची टाटा मार्ग का नामांकन निर्मल महतो पथ करने की मांग हुई। इस मौके पर मुख्य अतिथि Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा के प्रवक्ता पुष्कर महतो ने कहा कि Jharkhand अलग राज्य के निर्माण के बाद भी निर्मल महतो के सपने अधूरे हैं। डाक विभाग से पंद्रह रुपये में देश में कहीं भी भेजे राखी। भारतीय डाक विभाग ने बहनों को इस बार फिर बड़ी सौगात दी है। बता दें, राखी के लिए स्पेशल प्लास्टिक लेमिनेटेड लिफाफा अब मात्र पंद्रह रुपये में साधारण डाक से कोई भी बहन देश के किसी भी कोने में राखी भेज सकती है। इसके लिए डाक विभाग द्वारा राखी भेजने के लिए रक्षाबंधन स्पेशल प्लास्टिक लेमिनेटेड लिफाफा की बिक्री शुरू की गई है। अब रास्ते में राखियाँ खराब नहीं होगी। बता दें, ये लिफाफा सभी डाकघरों में मात्र दस रुपये में रक्षाबंधन स्पेशल लिफाफे के रूप में उपलब्ध है। जैक विभाग के खिलाफ लंबी लड़ाई की तैयारी में छात्र। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से जारी किए गए दसवीं और बारहवीं के परिणाम को लेकर टकराव की स्थिति बनी हुई है। बता दें, छात्र संगठन जैक के खिलाफ लंबी लड़ाई की तैयारी में है। लगातार प्रदर्शन हो रहे हैं। रांची सहित राज्य भर के छात्र आंदोलन कर रहे हैं। मामले में राज्य सरकार से हस्तक्षेप की मांग की जा रही है। बता दें, all India student association AISA ने JAC board द्वारा रिजल्ट में अनियमितता के खिलाफ प्रतिवाद मार्च भी निकाला है। कैबिनेट सचिव राजीव गौबा को मोदी सरकार ने दिया सेवा विस्तार। भारतीय प्रशासनिक सेवा के Jharkhand कैडर के पदाधिकारी तथा केंद्रीय कैबिनेट सचिव राजीव गौबा को एक साल का सेवा विस्तार दिया गया है। मोदी सरकार ने कैबिनेट सचिव राजीव गौबा को एक साल के लिए सेवा विस्तार दिया है। बता दें, केंद्रीय कैबिनेट की चयन समिति ने इसकी स्वीकृति दी है। इसकी जानकारी कार्मिक मंत्रालय की ओर से दी गई है। अब वे 30 अगस्त 2022 तक केंद्रीय कैबिनेट सचिव के पद पर बने रहेंगे।
रिम्स में आउटसोर्सिंग एजेंसी की ओर से पिछले तीन माह से नर्सों के वेतन का भुगतान नहीं किया जा रहा है। मामले की जानकारी मिलने के बाद अस्पताल प्रबंधन ने एजेंसी पर कानूनी कार्रवाई करने का निर्णय लिया है। नर्सों के बकाया वेतन का भुगतान रिम्स प्रबंधन मानवता के आधार पर करेगा। रिम्स के उपाधीक्षक डॉक्टर संजय कुमार ने बताया, कोरोना वॉरियर्स के रूप में नर्स कार्यरत हैं, इनके हक का पैसा एजेंसी नहीं दे रही है। इस आरोप में एजेंसी पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। एक व्यक्ति एक पौधा अभियान से रांची हरा भरा। रांची नगर निगम राजधानी को हरा भरा बनाने की कवायद में जुट गया है। इसके लिए नगर निगम एक अच्छा अभियान शुरू करने जा रहा है। इस अभियान का नाम एक व्यक्ति एक पौधा रखा गया है। इसके तहत नगर निगम हर व्यक्ति को एक एक पौधा मुफ्त देगा। लोग इस पौधों को शहर में लगाएंगे और इनकी देखभाल भी करेंगे। राजधानी के चार जगहों में स्टॉल लगाकर पौधे बांटे जाएंगे। चालीस हजार शिक्षक नहीं बना रहे बायोमेट्रिक अटेंडेंस। राज्य के सरकारी प्राइमरी से लेकर प्लस टू स्कूलों के चालीस हजार शिक्षक अभी भी बायोमेट्रिक हाजिरी नहीं बना रहे हैं। बता दें, राज्य के एक लाख अठारह हजार शिक्षकों में से शनिवार तक अठहत्तर हजार शिक्षकों ने बायोमेट्रिक हाजिरी बनानी शुरू की थी। शिक्षकों को हर दिन बायोमेट्रिक हाजिरी बनानी है। जो शिक्षक नियमित रूप से बायोमेट्रिक हाजिरी नहीं बनाएंगे, उनका अगले महीने से वेतन रुक सकता है। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। लोहरदगा डीसी ने मेधावी छात्र छात्राओं को किया सम्मानित। लोहरदगा उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो ने कहा कि जीवन में किसी भी क्षेत्र में सफलता के लिए सबसे पहले निर्णय लेना, लक्ष्य निर्धारित करना और फिर लक्ष्य के लिए प्रति पूरी प्रतिबद्धता के साथ मेहनत करना सबसे आवश्यक है। अगर सही समय पर निर्णय नहीं लेंगे, लक्ष्य निर्धारित नहीं करेंगे तो सफलता नहीं मिलेगी। उपायुक्त ने यह बात संस्था इंजोत डहर संस्था के द्वारा समाहरणालय सम्मेलन कक्ष में जिले के जनजातीय छात्र छात्राओं के सम्मान में आयोजित एक समारोह में कही। सोमवार से बदलेगी राजधानी की पुलिसिंग। Jharkhand की राजधानी रांची में पुलिस आपके द्वार और लोगों से सीधे जुड़ाव को लेकर बीट पुलिस की शुरुआत की जा रही है। बता दें, बीट पुलिस कर्मियों को टीनेट वेरिफिकेशन के कार्य भी करेगी। सोमवार से राजधानी रांची में बीट ऑफिसर्स एक्टिव नजर आएंगे, जिनके जिम्मे अपने इलाके की जिम्मेदारी होगी। रांची में सोमवार से पुलिसिंग थोड़ी बदली बदली नजर आएगी। यहाँ के पुलिस अब खुद को लोगों के बीच लेकर जा रही है, जिससे पुलिस की नज़र चप्पे चप्पे पर होगी।
घर घर जाकर और कैंप लगाकर पार्टी का सदस्य बनाएगी कांग्रेस। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने पार्टी द्वारा चलाए जा रहे सदस्यता अभियान की रविवार को वर्चुअल समीक्षा की। उन्होंने कहा कि मिस कॉल के सदस्य बनाने में धोखा हो सकता है, इसलिए पार्टी के सभी नेता कार्यकर्ता घर घर जाकर और कैंप लगाकर लोगों को पार्टी का सदस्य बनाएंगे। इससे न तो सिर्फ लोग सदस्य बनेंगे बल्कि पार्टी कोष में सहयोग राशि की भी प्राप्ति होगी। साथ ही जो लोग पाँच रुपये देंगे वे चुनाव में कांग्रेस को वोट भी जरूर देंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.